दोस्तों, अहंकार का एक और रूप, ईगो की एक और फॉर्म जो इंसान के अंदर होती है, और वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। आज एक रियल लाइफ इंसिडेंट हुआ था मेरे साथ में, उससे मैंने सीखा, समझा और ऑब्जर्व किया इस बात को। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ कि ये किस बात से रिलेटेड है। एक तो जो इंसान होता है जिसको बैठे बैठे सब कुछ मिल गया, सब कुछ बना बनाया मिल गया, और एक इंसान वो जिसने ज़िंदगी भर मेहनत करी, सब कुछ खुद बनाया, खुद खड़ा किया, ज़ीरो से सौ पे आया। तो ये वाक़या उससे रिलेटेड है। मैं बहुत छोटा था तब अब मेरे फादर के साथ में एक शॉप पर जाया करता था। वहाँ पे एक अंकल थे, मेरे फादर के बहुत अच्छे दोस्त थे वो। जब भी हम जाते थे तो वो मुझे भी बहुत प्यार करते थे और मेरे पापा से भी बहुत अच्छे टर्म्स थे उनके। वो चाय वगैरह आपस में बैठ के पीते थे, अच्छी बातें करते थे और हंसी मजाक करते थे। तो टाइम निकल गया वो वाला, और अंकल भी नहीं रहे, मेरे फादर भी नहीं रहे। अभी करीब छः आठ महीने पहले मैं शॉप पर गया। वैसे तो मैं रेगुलर जाता रहता हूँ। उस शॉप पर गया, वो अंकल के जो बेटे हैं वो बैठते हैं वहाँ पे आजकल। तो उन्हों उनको किसी ग्राहक ने बोला कि भाई साहब अब आपके ना प्रोडक्ट में वो वाली क्वालिटी नहीं रही। तो उसने सामने से पता क्या जवाब दिया, उसने बोला कि अंकल अंकल जी आपको लेना है तो लो, वरना छोड़ दो, आपके पैसे ले लो वापस। तो ये उसका घमंड बोल रहा था क्योंकि सब कुछ बना बनाया मिल गया। अगर मेहनत से खड़ा किया होता ना तो वो ऐसे नहीं बोलता, उनकी बात की रिस्पेक्ट करता और उनकी बात सुनता। ये फ़र्क होता है। सत श्री अकाल।